I love Mondays, it sets the tone for the rest of the week. इसलिए एक स्कूल गर्ल यूनिफॉर्म पिक करते हैं। ये सना सफ़ीनाज का स्ट्राइप ड्रेस है और मुझे स्ट्राइप ड्रेसेस बहुत पसंद हैं, स्पेशली अगर नैरो स्ट्राइप्स हों। जहाँ पे भी हो प्रिंट में लाजमी ले लेती हूँ, फ़ौरन से पिक कर लेती हूँ, इसलिए कि बहुत कम स्ट्राइप ड्रेसेस आते हैं और मेरे पास विंटर में ढेर सारे स्ट्राइप ड्रेसेस हैं। नैरो स्ट्राइप ड्रेसेस में बहुत ही यंग लुक आती है। डाइट प्लान फोर में एक चीज़ तो मैंने हमेशा स्ट्रिक्टली फ़ॉलो की है और वो है ब्रेकफास्ट। इंतहाई ईजी है और कॉफ़ी विद क्रीम ले रही हूँ। और ये आलमंड्स मैंने लिए थे, पाकिस्तानी आलमंड्स हैं। ये शेप में इतने अच्छे नहीं हैं लेकिन टेस्ट में बहुत मज़े के हैं और फुल ऑफ ऑयल भी आपको फ़ील होते हैं, बहुत फ्रेश हैं। इससे पहले मैंने ईरानियन आलमंड्स लिए थे लेकिन वो मुझे कुछ ज़्यादा पसंद नहीं है। इसमें एक hint of you can say थोड़ी सी बिटरनेस भी फील होती है, कुछ में कड़वे नहीं हैं लेकिन थोड़ा सा फील होता है इसमें। इवन ईरानी, अफ़गानी और अमेरिकन आलमंड्स के निस्बत थोड़े से ज़्यादा एक्सपेंसिव हैं लेकिन पाकिस्तानी हैं इसलिए लेने चाहिए और बिल्कुल फ्रेश फील होते हैं, इसलिए टेस्ट में भी बहुत अच्छे हैं। मैंने आलमंड्स बाकी नट्स के साथ मिक्स नहीं किए इसलिए यहाँ से खा लेते हैं और साथ साथ दूसरे भी खा लेते हैं। और बाकी मैंने हैंडफुल ऑफ नट्स ले लिए। ये ब्रेकफास्ट हो गया कंप्लीट। इस नाश्ते की सबसे मज़े की बात है कि इसमें कोई कुकिंग नहीं करनी, सिर्फ कॉफ़ी पीनी है और उसके बाद आप डायरेक्टली कुछ भी कर सकते हैं। और कॉफ़ी में क्रीम लेने का मकसद ये है, एक तो फ़ैट्स हैं, दूसरा ये कि आपको ज़्यादा टाइम के लिए फुल रखता है। आप नट्स भी ले रहे हैं उसमें भी फ़ैट्स हैं और क्रीम भी ले रहे हैं, इसलिए चार पाँच घंटे आराम से गुजर जाते हैं, बिल्कुल भूख नहीं लगती है। वेदर काफ़ी चेंज हो रहा है इसलिए एसी के बगैर भी काफ़ी हद तक गुजारा हो जाता है। इवन ब्राइट सनी डे पे भी अगर ड्राइव कर रहे हों तो एसी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती, which is a good thing. Bill हमेशा इतने आते रहे, कुछ एटलीस्ट रिलीफ मिलेगा बिल्स में भी। अर्ली मॉर्निंग ऑफिस आ गई इसलिए कि बैंक्स के भी काम थे। और जब आप अपने किसी भी काम को, weight loss हो या बिज़नेस हो, उसको प्रोग्रेस करते हुए देखते हैं तो बहुत खुशी होती है कि आप कितना ग्रो करें। मंडेज़ में स्पेशली जितनी भी हैं कैलकुलेशंस करनी होती हैं वीक डेज़ की, आवर्स की, स्टाफ की, वो सारी मैं मंडे को रखती हूँ और तकरीबन ढेर सारा काम होता है। बट I make spreadsheets और मेरे लिए इजी है कि मैं सारा डेटा इंटर करती हूँ और बहुत आसानी से ये काम हो जाता है। उसके बाद मेरा ऑफिस बॉय, उसे मैंने कहा कि मेरे लिए तीन खीरे काट दो और उसने इतने छोटे छोटे पीसेस किए, लेकिन इसका फ़ायदा ये रहा कि ज़्यादा टाइम तक ये चलते रहे, मैं इनको साथ साथ खाती रही और मैं काफ़ी टाइम इसमें भी बिज़ी रही। और पिंडी इस्लामाबाद में डेंगू के बहुत से केसेस आ रहे हैं, स्पेशली इस बार बहरिया टाउन में भी इतने ज़्यादा पेशेंट्स हैं डेंगू के, और ये है इसकी वजह।
ये दरियाए सवान जो है ये इसकी मेन वजह है। बारिश हुई है कल, लेकिन उसके बाद तकरीबन पानी स्टिल ही रहता है, खड़ा ही रहता है और इसके आगे पीछे के जो एरियाज़ हैं वहाँ पे मच्छर बहुत ज़्यादा होते हैं और जो इसके साथ साथ सेक्टर्स हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा डेंगू के केसेस रिपोर्ट हुए हैं। मेरी मॉम को तकरीबन दो साल पहले डेंगू हुआ और उनको हम पिम्स हॉस्पिटल लेके गए, इसलिए कि वो सेंटर बना हुआ था डेंगू का और एक पिंडी में होली फैमिली हॉस्पिटल था। लेकिन वहाँ पे जाके देखा तो किसी ने भी पानी की बॉटल तक नहीं उठाई हुई थी। प्लीज़ अपने लिक्विड्स को प्रॉपर रखें, एप्पल जूस बना के उसमें लेमन ऐड करके पिएं, इसलिए कि अगर हो जाता है किसी को खुदा ना खास्ता तो उसके लिए क्योर करना भी ज़रूरी है। <clears throat> और हमें तो डॉक्टर ने ये कहा था कि आपने अपनी मॉम को सोने नहीं देना है, रात को हम उनके साथ बैठे रहे और उनको ताकि डिहाइड्रेशन ना हो, हम उनको कंटिन्यूसली ख़ुद हाथ में दे के उनको पानी पिलाते रहे और जूसेस पिलाते रहे। ऑफिस में तमाम स्टाफ के लिए खाना फ्री होता है, इसलिए मैं कभी ऑफिस जाऊँ तो मैं भी उन्हीं के साथ ही खाना खाती हूँ। एक नया हमने ऑफिस बॉय रखा है और वो अच्छा कुक भी है, उसने मटर कीमा बनाया हुआ था। मैंने इसके तीन चार नवाले लिए, इसलिए कि मुझे खीरे खा खा के और पानी पी पी के मैं काफ़ी ज़्यादा फुल हो चुकी थी। कॉफ़ी भी पी ली, घर आके सिर्फ पानी पे गुजारा किया और दो दिनों से जिम नहीं गई हुई थी, इसलिए आज जिम जाना है और बहुत एक्साइटेड फील करती हूँ। It's such a peace of mind when you start going to gym. ये सिर्फ एक्सरसाइज की बात नहीं होती या आपकी बॉडी फिट रखने की बात नहीं होती, ये बहुत रिलैक्सिंग चीज़ भी है। स्पेशली बाकी सब बड़े बड़े कामों के साथ थोड़ा सा टाइम अपने आप को भी देना और माइंडफुल रहना। और मैं इंक्लाइन वॉक करती हूँ। मैं आपको बता दूँ वैसे कि जिम इंस्ट्रक्टर आपको इंक्लाइन वॉक नहीं करने देते हैं, इसलिए कि इससे बहुत ज़्यादा कैलोरीज बर्न होती हैं। मेरी इंस्ट्रक्टर ने भी मुझे ये कहा था कि आपको इंक्लाइन वॉक की क्या ज़रूरत है, आप जॉगिंग कर लें, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं होता <clears throat> जब तक आप चढ़ाई नहीं चढ़ेंगे आपकी कैलोरीज और स्वेटिंग ज़्यादा होगी, इसलिए प्लीज़ इंक्लाइन वॉक किया करें, नहीं तो किसी चढ़ाई वाली जगह पे चढ़ा करें, उसकी नॉर्मल वॉक से ज़्यादा कैलोरीज बर्न होती हैं। लेकिन ऑब्वियसली जिम ऑनर आपको ये मशवरा नहीं देंगे, इसलिए कि उन्होंने अपना बिज़नेस भी चलाना है। अगर हम जल्दी फैट्स बर्न करेंगे तो हम शायद जल्दी जिम भी छोड़ दें, तो उनका जिम कैसे चलेगा। इसलिए हर कोई अपने बिज़नेस को देखता है, प्लीज़ मशवरा उससे लिया करें जो कि चीज़ अथेंटिक हो, नहीं तो गूगल कर लिया करें। जिम जाने से पहले लग रहा था कि आज डिनर नहीं करूँगी, इसलिए कि बिल्कुल भूख नहीं लगी हुई, और वापस आई तो शदीद किस्म की भूख लगी हुई थी। अपने लिए बेसन की रोटी बनाई जल्दी से, और कुक ने ये ब्लैक चने बनाए हुए थे और ये मैंने थोड़ा सा एक छोटा सा बाउल ले लिया और I swear बहुत शदीद भूख लगी हुई थी। जिम करना आसान काम नहीं होता और मैं आहिस्ता आहिस्ता वेट्स जो है वो भी इंक्रीज़ करती जा रही हूँ, इसलिए कि जिम तभी इफ़ेक्टिव होता है। और जिम के बारे में मैं आपकी सबकी मिसकंसेप्शन दूर कर दूँ कि जिम में वज़न कम नहीं होता है फ़ौरन से, बल्कि एक दो किलो बढ़ भी जाता है जिसने जिम किया हो, वो मेरी इस बात से एग्री करेगा, इसलिए कि आपके जो मसल्स होते हैं वो स्वेल हो रहे होते हैं, वेट्स उठा उठा के मसल्स ब्रेक हो रहे होते हैं। इसीलिए जब आप वेट लिफ्टिंग करते हैं तो बाकी सारे टाइम में भी कैलोरीज बर्न होती हैं जब आप एक्सरसाइज नहीं कर रहे होते, इसलिए कि बॉडी उसको रिकवर करने के लिए, मसल्स को दोबारा से ज्वाइन करने के लिए एनर्जी लगा रही होती है जिसमें आपकी उसमें भी कैलोरीज बर्न हो रही होती हैं रेस्टिंग टाइम पीरियड पे। तो ये बहुत ही डिफरेंट सा कॉन्सेप्ट है। I am sure आपके लिए नॉलेजेबल होगा और आप में से बहुत से लोगों को शायद इसका आइडिया भी होगा। नो डाउट बॉडी जो है वो फर्स्ट वीक में ही जिम करने से टोन होना शुरू हो जाती है, इंचेस लॉस होना शुरू हो जाता है, आप फील कर सकते हैं। लेकिन जो प्रॉपर फ़ैट लॉस होता है उसके लिए कैलोरी डेफिसिट में भी रहना ज़रूरी है और ऑब्वियसली वेट लिफ्टिंग अगर कर रहे हैं तो उसकी वेट्स जो हैं वो बढ़ाने की भी ज़रूरत होती है, तब जाके बाकी सब कुछ होता है, वेट कम होता है। कल से अपने विटामिन डी का सप्लीमेंट भी स्टार्ट करूँगी और जहाँ जहाँ मुझे ज़रूरत पड़ी वंस इन अ वीक और ट्वाइस इन अ वीक में जोविट भी स्टार्ट करूँगी। और बाकी ये ओसोनेट डी मेरी ख़त्म हो गए हैं टैबलेट्स, ये बहुत अच्छी हैं विटामिन डी की tablets, mineral and B complex भी है इसमें, प्लीज़ ये आप परचेज़ कर सकते हैं। और बायोटिन की ये सूरत हाल है कि ये मेरी थोड़ी सी रह गई है। मैं सोच रही थी पता नहीं पाकिस्तानी ब्रांड है कैसा होगा, कैसे रिज़ल्ट्स होंगे, लेकिन फ़र्स्ट फिफ्टीन डेज़ में ही मेरा हेयर फॉल कम हो गया था और विजिबल डिफरेंस आया था। और ये मैं अभी तक ले रही हूँ, थोड़ी सी रह गई है और मैं इसको कंटिन्यू करूँगी। आपके लिए भी बहुत अच्छा है, अगर आपका हेयर फॉल हो रहा है प्लीज़ ले लिया करें। और अगर आपकी कोई बाकी मेडिकल कंडीशन की मेडिसिन है तो उसको भी साथ साथ जारी रखें। मैं फॉलिक एसिड लेती हूँ रूटीन में। और ये मैंने ऑर्गेनिक ट्रैवलर्स का ग्लो एस पी एफ़ ख़रीदा था गर्मियों में और मैंने इसको कभी यूज़ नहीं किया, इसलिए कि स्वेटिंग का सीज़न था और उस पर ग्लो एस पी एफ़ लगा के आपने बहुत ही कोई ग्लोई हो जाना था, इसलिए मैंने इसको रखे रखा। लेकिन इससे मैं कल स्टार्ट करूँगी। इसकी मैंने बहुत सी मार्केटिंग देखी थी ऑर्गेनिक ट्रैवलर्स की इंस्टाग्राम पे, तो ये मैंने परचेज़ कर लिया और इसको कल से यूज़ करेंगे। फिर मैं आपको इसका रिव्यू दूँगी कि ये कैसा है। और बगैर यूज़ किए किसी चीज़ का रिव्यू देने का फ़ायदा नहीं।